दोस्तों इस video में जानेंगे mrs Chatterjee vs Norway के lifetime worldwide box office collection के बारे में और साथ ही आपको बताएंगे कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस में hit हुई थी या flop. तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों ये एक बायोग्राफी ड्रामा फिल्म थी। ये film the journey of a mother नाम की ऑटोबायोग्राफी पर आधारित थी, जो कि सागरिका चक्रवर्ती के जीवन पर आधारित है। इस फिल्म में rani mukerji, अनिर्बान भट्टाचार्य, जिम सर्व और नीना गुप्ता नजर आए थे। इस फिल्म को अशीमा छिब्बर ने डायरेक्ट किया था। अगर बात करें screen count की तो इस फिल्म को दुनिया भर में लगभग 1060 स्क्रीन के साथ 17 मार्च 2023 में रिलीज किया गया था। अगर बात करें collection की तो इस फिल्म ने अपने पहले दिन में इंडिया में 1 करोड़ 40 लाख का नेट collection किया था, तो अपने पहले वीकेंड में 6 करोड़ 64 लाख का collection किया था और अपने पहले हफ्ते में 10 करोड़ 73 लाख का collection किया था। इस फिल्म ने इंडिया में 24 करोड़ 30 लाख का लाइफ टाइम नेट collection किया था, तो 29 करोड़ 20 लाख का इंडिया ग्रॉस collection किया था। इस फिल्म ने ओवरसीज में लगभग 10 करोड़ 80 लाख का collection किया था। अगर वर्ल्ड वाइड collection की बात करें तो इस फिल्म ने 40 करोड़ का वर्ल्ड वाइड collection किया था। दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म का Budget तकरीबन 18 करोड़ था और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस में hit साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म के IMDb rating की तो इस फिल्म को 7.4 रेटिंग मिले। दोस्तों अब तक rani mukerji की कोई भी women centric film box office में flop नहीं हुई है। ब्लैक, मर्दानी 1 एंड 2, हिचकी और अब ये फिल्म सभी ही बॉक्स ऑफिस में सक्सेस रही है और इन सभी फिल्मों में rani mukerji ने कमाल की एक्टिंग की है। तो दोस्तों अगर आपने ये फिल्म देख लिया तो आपको फिल्म कैसी लगी और आप इस फिल्म को 5 में से कितनी रेटिंग देना चाहोगे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो ऐसी ही बॉक्स ऑफिस की collection और फिल्मों की सभी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।